जय श्री कृष्णा, राधे राधे। स्वागत करती हूँ आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो आज हम जानेंगे कि हमें कब और किस प्रकार से खाटू वाले श्याम बाबा की जोत जलानी होती है। तो फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसे कि आमल की एकादशी के नाम से भी जाना जाता है, उसके अगले दिन यानी द्वादशी वाले दिन शाम के समय श्याम बाबा की जोत ली जाती है। तो इस पूजा विधि में आपको श्याम बाबा की एक फ़ोटो या मूर्ति की आवश्यकता होगी और यदि फ़ोटो या मूर्ति आपके पास ना हो तो आप भगवान श्री कृष्ण का या लड्डू गोपाल का फ़ोटो या मूर्ति भी ले सकते हैं, क्योंकि बाबा श्याम जो हैं वो भगवान श्री कृष्ण का ही स्वरूप हैं। तो यहाँ पर आप भगवान श्री कृष्ण का भी पूजन कर सकते हैं या आप बिना फ़ोटो या मूर्ति के भी इस पूजन को कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है मुख्य रूप से जोत का ही पूजन किया जाता है और श्याम बाबा के नाम की जोत ली जाती है। तो देखिए, वैसे तो जो हर महीने की द्वादशी आती है यानी बारस को आप श्याम बाबा की जोत ले सकते हैं, लेकिन फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की जो द्वादशी होती है उसमें श्याम बाबा के नाम की जोत लेने का एक अलग ही महत्व होता है, क्योंकि यही वो दिन है जिस दिन श्याम बाबा ने अपना शीश भगवान श्री कृष्ण को दान में दिया और शीश के दानी कहलाए। तो यहाँ पर हमने जगह को पवित्र करके स्वस्तिक बना लिया है हल्दी से और चौकी को बिछाकर उसके ऊपर पीला वस्त्र बिछाकर अक्षतों का आसन देते हुए श्याम बाबा को विराजमान कर लिया है और साइड में ही शुद्ध जल से भरा हुआ एक लोटा रख दिया है। देखिए, इस पूजन को आप अपने घर के पूजा स्थल पर भी कर सकते हैं या किसी भी पवित्र स्थान या किचन की स्लैब पर भी आप चौकी लगाकर इस पूजन को कर सकते हैं, बशर्ते आपके किचन में नॉनवेज और प्याज लहसुन का यूज़ ना होता हो तब। तो यहाँ पर देखिए, हमें दीपक को आसन देने के लिए सवा मुट्ठी बिना टूटे फूटे साबुत अक्षत चाहिए, एक शुद्ध देसी घी का दीपक चाहिए और दीपक आप थोड़ा बड़ा लें क्योंकि पूरी रात्रि इस दीपक को प्रज्वलित बने रहना चाहिए। और दीपक आप मिट्टी, तांबा, पीतल या पूजा की स्टील की कटोरी में भी प्रज्वलित कर सकते हैं। इसके बाद देखिए, हाथ में हमें थोड़े से अक्षत और पुष्प लेकर हम सबसे पहले गणपति जी का ध्यान करेंगे। उसके बाद में श्याम बाबा से प्रार्थना करेंगे कि वो हमारे घर में ज्योति के रूप में विद्यमान हो जाएं और हम पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें और हमारी प्रार्थना स्वीकार करें। तो इस प्रकार से हम उनका आवाहन करेंगे और गंगा जल और फूल की सहायता से इस प्रकार से छींटा देते हुए पवित्रीकरण कर लेंगे। और इसके बाद खाटू श्याम बाबा को हम यहाँ पर वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे और जनेऊ अर्पित कर देंगे।
आप चाहें तो यहाँ पर लाल या पीला वस्त्र भी अर्पित कर सकते हैं श्याम बाबा को। और इसके बाद श्याम बाबा को हम चंदन से, रोली से तिलक कर देंगे और साथ में अक्षत अर्पित कर देंगे और साथ में हमने जो जोत जलानी है उसका भी हम पूजन कर लेंगे। तो देखिए, श्याम बारस के दिन यानी द्वादशी के दिन हमें व्रत रहने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। आप बिना व्रत रखे इस पूजन को कर सकते हैं, क्योंकि देखिए एक दिन पहले ही यानी एकादशी के दिन ही कई लोगों का व्रत होता है। तो अगले दिन पवित्र होकर आप इस पूजन को करें और पूरे परिवार के साथ मिलकर इस पूजन को करना चाहिए। तो द्वादशी वाले दिन परिवार के सभी सदस्य शुद्ध और सात्विक रहें और शाम के समय पवित्र होकर इस पूजन को करें। तो यहाँ पर हमने श्याम बाबा को फूलों का हार अर्पित कर दिया है और दीपक पर भी फूल चढ़ा दिए हैं और इसके साथ ज्योत अपनी प्रज्वलित कर ली है। तो देखिए, आज के दिन आप श्याम बाबा को एक मोर का पंख ज़रूर भेंट करें। और फाल्गुन मास की द्वादशी है तो इस दिन आप श्याम बाबा को अबीर, गुलाल इस प्रकार से ये वस्तुएं भी ज़रूर से अर्पित करें। तो खाटू वाले श्याम बाबा भगवान श्री कृष्ण का ही स्वरूप हैं और कलयुग में श्याम बाबा एक ऐसे देवता हैं जो शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं, इसीलिए फाल्गुन बारस के दिन श्याम बाबा की ज्योत अवश्य जलानी चाहिए। तो इस तरह से एक जटा वाला नारियल और थोड़ी दक्षिणा हम भेंट स्वरूप श्याम बाबा के पास ही रख देंगे और बाद में श्री कृष्ण जी के मंदिर में दक्षिणा के साथ इसे दान कर देंगे। और इसके बाद श्याम बाबा का जो मुख्य भोग प्रसाद होता है वो इस प्रकार से है। पंचमेवा, खीर, गाय का कच्चा मीठा दूध, चूरमा, ये जो हैं भोग वो श्याम बाबा को अति प्रिय हैं। इस नारियल के साथ आप और भी वस्तुएं मिलाकर दान कर सकते हैं। तो इस प्रकार से देखिए, सभी भोग में आप तुलसी दल अवश्य डाल दें, क्योंकि बिना तुलसी दल के बाबा श्याम भोग स्वीकार नहीं करते हैं। तो ये अक्सर मैं देखती हूँ लोग गलती करते हैं, तुलसी नहीं डालते हैं, लेकिन तुलसी आप ज़रूर डालना। अब इसके बाद देखिए हमें अग्यारी करनी होती है गाय के गोबर के उपले के साथ। देखिए इजीली मार्केट में अवेलेबल होते हैं गाय के गोबर के उपले। तो यहाँ पर हम एक उपले को गैस पे सेक कर सुलगा लेंगे। इसके बाद हवन पात्र को डायरेक्ट आप ज़मीन पर ना रखें, फूल या अक्षत का आसन देते हुए उसे रखें। तो द्वापर युग में वीर बर्बरीक, जो कि भीम के पोते और घटोत्कच के पुत्र थे, अपना शीश श्री कृष्ण को दान देकर अब तक के सबसे बड़े दानी शीश के दानी बन गए और फाल्गुन द्वादशी के दिन ही उन्होंने अपना शीश दान किया था। तो इस प्रकार से सबसे पहले हवन पात्र का पूजन करने के बाद हमें पांच आहुतियां देसी घी की देनी है। इसके बाद हमने जो भी भोग अर्पित किया है इस अग्नि में उन सभी की पांच पांच आहुतियां देते हुए श्याम बाबा के लिए हम भोग प्रसाद अर्पित कर रहे हैं। और जब आप अग्नि में भोग अर्पित करें तो बीच-बीच में घी की आहुतियां भी देते रहें, इससे जो अग्नि है वो प्रज्वलित बनी रहेगी। तो ऐसी मान्यता है कि करीब एक हज़ार साल पहले एकादशी के दिन बाबा का शीश श्याम कुंड में मिला था और यहाँ पर कुएं के पास एक बड़ा सा पीपल का पेड़ था जहां पर आकर गायों का दूध स्वतः ही झरने लगता था, जिससे हैरान होकर गांव वालों ने जब खुदाई की तो वहां पर बाबा श्याम का शीश मिला था और बाबा के शीश को चौहान वंश की रानी नर्मदा कंवर को सौंप दिया गया था। बाद में संवत एक हज़ार चौरासी में इस शीश की स्थापना मंदिर के रूप में देवउठनी एकादशी के दिन की गई थी। तो देखिए, राजस्थान के सीकर जिले में स्थित खाटू धाम में प्रत्येक साल होली के दौरान करीब 10 से 11 दिनों के लिए लक्खी मेला का आयोजन किया जाता है और ये मेला फाल्गुन शुक्ल तृतीया से द्वादशी तक के लिए आयोजित किया जाता है। और साल 2024 में लक्खी मेला 12 मार्च से लेकर 21 मार्च तक चलेगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से आने वाली फाल्गुन द्वादशी के दिन यानी कि श्याम द्वादशी को आप श्याम बाबा का पूजन अवश्य से करें। बहुत ही शुभ रहता है और मनवांछित फल देने वाला ये पूजन होता है। अगर हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की विफलता आ रही है, हम सब तरफ से हार चुके हैं, तो हारे के सहारे बाबा श्याम होते हैं, तो हमें उनकी शरण अवश्य लेनी चाहिए, उनकी शरण में हमें चले जाना चाहिए। तो हवन में आहुतियाँ देते समय आप बाबा के मंत्रों का जप जरूर करते रहें और अगर आपको ज़्यादा कुछ नहीं आते हैं मंत्र तो श्री श्याम देवाय नमः स्वाहा, श्री श्याम देवाय नमः स्वाहा, इस तरह से आप बोलते रहें। और हवन संपन्न करने के बाद धूप दीप से प्रेम पूर्वक बाबा की आरती उतार लें। और देखिए, पूजन संपन्न करने के बाद सभी परिवारीजन मिलकर श्याम बाबा के जयकारे लगाते हैं। ओम श्री श्याम देवाय नमः, खाटू नरेश नमः, ओम हारे के सहारे की जय, लख दातार की जय, मोरवी नंदन नमः, खाटू नरेश नमः, शीश के दानी की जय। तो इस तरह से आरती संपन्न करने के बाद 11, 21, 51 जितनी आपकी श्रद्धा हो उतनी दक्षिणा अर्पित करें और हाथ जोड़कर बाबा श्याम से क्षमा याचना कर लें कि पूजा में अगर हमसे कोई भूल चूक हो गई हो तो उसे क्षमा करें और हमारी प्रार्थना स्वीकार करें और अपनी कृपा दृष्टि हमेशा हम पर बनाए रखें। और देखिए, ये जो हमने जोत ली है श्याम बाबा के नाम की, अगर आप किसी विशेष मनोकामना से इस जोत को प्रज्वलित कर रहे हैं तो देखिए हो सके तो रात्रि जागरण करें और समय-समय पर इसे चेक जरूर करते रहें। अगर घी कम हो रहा है तो इसमें आप डालते रहें, क्योंकि जो जोत है वो पूरी रात्रि जलनी चाहिए, तभी उसका पूर्ण फल हमें प्राप्त होगा। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी रहे। वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ इसे शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ प्राप्त कर सकें।